नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल the retail investor में। यहाँ पे दोस्तों चर्चा करने वाला हूँ मैं whirlpool इंडिया की। और देखिए, जैसा कि आपको अभी आपकी स्क्रीन में दिख रहा होगा, whirlpool इंडिया लगभग लगभग आप कह सकते हैं चार दशमलव पाँच आठ प्रतिशत यानी कि साढ़े चार प्रतिशत से भी ज़्यादा की आपको यहाँ पे गिरावट दिखा रहा है दोस्तों, ठीक है। और आप देखिए तो खबर ही इस प्रकार की है दोस्तों, जिसमें समझ में आएगा आपको कि आखिर ऐसा क्या हो गया है कि ये प्रकार की गिरावट दिख रही है। मैनेजमेंट की तरफ से, टॉप मैनेजमेंट की तरफ से आप देखेंगे तो जिस प्रकार के बयान आए हैं उसने निवेशकों को एक बहुत बहुत बड़ा झटका दिया है। और वो है दोस्तों जिस चीज़ का, वो है स्टेक सेल का। जी हाँ, कंपनी ने कहा है कि अपनी वो एक बड़ी majority of stake sale Whirlpool of India में करने वाली है। क्या है पूरा मामला? अचानक से whirlpool ऑफ इंडिया यानी whirlpool ने अपने भारतीय जो कह सकते हैं स्टेक है उसको अचानक सेल करने के पीछे का रीज़न क्यों बताया है? क्या धीरे-धीरे कंपनी भारतीय बाजारों से निकलने वाली है? क्या एक बहुत बहुत बड़ा झटका निवेशकों को लगने वाला है? ऐसे तमाम सवालों के जवाब इस एक वीडियो में देने की कोशिश करूंगा। अगर आप स्टॉक में निवेशित हैं या निवेश की सोच रहे हैं, ये वीडियो आपके बहुत बहुत काम आएगी दोस्तों। लेकिन अब आगे बढ़ने से पहले अगर आप इस चैनल पहली बार आए हैं, प्लीज़ सब्सक्राइब का बटन दबाएं, वीडियो अच्छी लगती हो लाइक करके औरों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। आप ऐसा करते हैं चैनल की ग्रोथ होती है दोस्तों, बहुत बहुत मोटिवेशन मिलता है, ठीक है। तो अब चलते हैं रीज़न की तरफ कि आखिर ऐसा क्या हो गया है कि अचानक से इतनी भयंकर गिरावट देखने को मिल रही है। आप देखें यहाँ पे सबसे पहले चीज़, वन सेकेंड, हम इसे इसमें कर लेते हैं। हाँ देखिए, Whirlpool of India share fall three percent as holding company offload twenty four percent stake. जी हाँ, चौबीस प्रतिशत स्टेक सेल की बात कही जा रही है। रीजन क्या है? Now proceeds expected to be use for debt repayment. जी हाँ, जो कर्जे हैं उसकी पेमेंट के काम आएंगे। Are incremental to the five hundred US million dollar term loan repayment that the holding company disclose it expect to pay in the fourth quarter of twenty twenty three. जी हाँ, क्या है, पाँच सौ मिलियन यूएस डॉलर का कर्जा जो कंपनी को पे करना है, और वो भी कब कंपनी ने कहा था क्वार्टर फोर के अंत तक हम इसको कर देंगे। तो इसको करने के लिए कंपनी ने इतना बड़ा कदम उठाया है। और इसके एवज में कंपनी ने कहा है, आप देखें यहाँ पे, on November thirty two thousand twenty three Whirlpool Corporation announce its intention to enter into one और मोर ट्रांजैक्शन। जी हाँ, एक से कहीं अधिक transaction to sell up to twenty four percent of its ownership interest in Whirlpool of India Limited in 2024। जी हाँ, लगभग 24% की जो स्टेक है उसे कंपनी सेल करेगी। और आप आगे देखें जो करेंटली दोस्तों आप देखेंगे 75% ओनरशिप है दोस्तों whirlpool ऑफ इंडिया की, तो it wholly owned subsidiary and intend to retain majority interest in Whirlpool India following completion of such transaction और ट्रांजैक्शंस। ठीक है, आप देखें the holding company expects to use transaction proceed to reduce debt level which will enhance balance sheet flexibility. ये जो कर्जे हैं इसे एक बार कंपनी मिटाना चाहती है ताकि उनकी बैलेंस शीट स्ट्रांग हो और, और भी कर्जा ना लेना पड़े और आने वाले समय में बहुत ही मजबूती के साथ कंपनी आगे बढ़े, ऐसा कंपनी का मानना है दोस्तों। ठीक है, आगे हम देखते हैं, देखें आप आगे चलते हैं, हम देखें now proceed expect to be used for debt repayment हो गया। Now the holding company do not does not anticipate this announcement to impact previously issued full year guidance. Company कह रही भाई जो, जो हम स्टेक सेल कर रहे हैं इससे आप ये कतई मत समझें कि हम कंपनी से जो हमारा जो पुराना वादा था कि भाई हम इतने ज़्यादा आप कह सकते हैं कि हमारी गाइडेंस ग्रोथ गाइडेंस रहेगी, हम इतने अच्छे, अच्छे, अच्छे तरीके से निवेश करेंगे, नहीं, जो हमारी गाइडेंस पहली थी वो आज भी रहेगी। ठीक है, और हम आने वाले समय में जो डेट रिड्यूस कर रहे हैं उसका फ़ायदा हमको हमारी बैलेंस शीट में जो फ्लेक्सिबिलिटी आएगी और मजबूती आएगी कि हम और भी कोई बड़े डिसीजंस ले सकें। ठीक है, अब आगे चलते हैं दोस्तों और देखें आप यहाँ पे ये जो कंपनी है दोस्तों 18,982 करोड़ की है, लगभग 19,000 करोड़ की है। करंट प्राइस 1496 है। आप देखें 1733 से गिर गिर के स्टॉक यहाँ आ गया है। और ओवरऑल अभी आप देखेंगे तो आप पाएंगे कि कोई ऐसी साल भर में कोई तेज़ी स्टॉक ने नहीं दिखाई थी जो हम एंटिसिपेट कर सकें। स्टॉक की पी अभी भी बहुत एक्सपेंसिव है दोस्तों। कितनी एक्सपेंसिव है? 95.5। ठीक है, और इंडस्ट्री की पी कितनी है? 61। ठीक है, डेट इक्विटी बिल्कुल भी नहीं है। जो डेट की हम बात करें ना वो whirlpool कॉर्पोरेशन का है दोस्तों, इंडिया बिजनेस का नहीं है। इंडिया बिजनेस में तो कोई डेट नहीं है। फेस वैल्यू दस रुपए की है दोस्तों कंपनी की। ठीक है, अब ये जो 75% होल्डिंग है ना दोस्तों, इसमें ही 24% कंपनी कह रही है हम नीचे जाएंगे, यानी अप्रॉक्सीमेटली 51 टू 52% के आसपास आपको दिखेगा कि whirlpool के जो Promoter है वो इसमें अपनी स्टेक बना के रखेंगे। प्रॉब्लम पिछले काफ़ी समय से है दोस्तों कि जो ग्रोथ है, जी हाँ, जो ग्रोथ है ना वो बहुत स्तर तक गायब है इस कंपनी में। ठीक है, कैसे गायब है आप देखें यहाँ पे, हम थोड़ा नीचे चलते हैं। आप देखें यहाँ पे दैट जो सेल्स है ना दोस्तों वो पिछले काफ़ी समय से, आप देखिए ये सितंबर 2020 की बात है, लगभग 1600 करोड़ का सेल्स हुआ है। आप देखें तो पिछले काफ़ी समय से चीज़ें कहीं बदली नहीं है। एक जून 2022 को अगर आप हटा दें, जहां 2000 करोड़ का जो सेल्स का आंकड़ा है वो पार हुआ था, ठीक है, लेकिन वो भी कब, जब आपकी जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है वो मात्र 6% की रह गई थी, जो एक समय में 10% से भी ऊपर थी। ये देखिए 10, 7, 11, ये 4% पे आ गई थी। लगातार ओपीएम में जो एक बड़ा दबाव है वो लगातार जारी पिछले काफ़ी समय से। रीज़न हमको पता है कि कॉम्पिटिटिव इंटेंसिटी लगातार इस सेक्टर में बढ़ती चली जा रही है, रॉ मटेरियल लगातार एक्सपेंसिव होते चले जा रहे हैं, डिमांड में लगातार कमी है। अब आप समझिए ये वो सेक्टर है जहाँ पे डिमांड में कमी है और कंपटीशन बहुत ज़्यादा है, तो कहाँ से आप ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन लाएंगे ये ज़रा मुझे बताएं, ठीक है। और यही कारण है कि बीच बीच में जो सेल्स में एक जंप आपको देखने को मिला, 1 2, वो पूरी तरह से नेट प्रॉफिट में कन्वर्ट नहीं हो पाया। जहां कंपनी आप देखें एक बार 2 सितंबर 2021 में वहां पर कंपनी ने 8% ऑपरेटिंग मार्जिन दिखाया था और 413 करोड़ रुपीस का ओवरऑल प्रॉफिट हुआ था, वो कहीं गायब सा होता चला जा रहा है। आप देखें 50 करोड़ भी नहीं आए दोस्तों। एक बार ये दो क्वार्टर हटा दें तो 1 2 3 4 5 6, 50 करोड़ के आसपास का आपका पास, अ, नेट प्रॉफिट नंबर्स आ रहे हैं। लेकिन जो एक ग्रोथ होती है ना दोस्तों, वो पूरी तरह से, पूरी तरह से गायब है इस एक सेक्टर से दोस्तों। और यही कारण है कि जो एक बड़ी किस्म की गिरावट आपको यहाँ देखने को मिल रही है। और अब आने वाले समय में 24% की स्टेक सेल आपको whirlpool यहाँ करते हुए दिखाई दे रहा है। देखना ये होगा कि इसका असर क्या होता है और ये डिस्काउंट में आता है, कितने डिस्काउंटेड प्राइस में आपको ये सेल देखने को मिलती है। तो मुझे ये लगता है कि ओवरऑल अगर आपका जो विजन है लंबा है तो थोड़ा समय लें, हड़बड़ाहट में कुछ मत करें, इसको गिरने दें स्टॉक को। अगर 1000 के आसपास हमको मिलता है, 1000-1100 के आसपास, तो भैया whirlpool एक अच्छी कंपनी है, एक अच्छी कंपनी है लॉन्ग टर्म निवेशकों के लिए। और अगर थोड़ा भी आपको अगर यहाँ पर रिवाइवल देखने को मिलता है तो वो एक काफ़ी शानदार चीज़ होगी दोस्तों। तो आप यहाँ तक जुड़े रहे, इस बात का बहुत बहुत धन्यवाद। ये सूर्यकांत है, जय हिंद।